Welcome to Care4Studies. तो जैसा कि हम सबको पता है, आजकल जो भी पढ़ाई है, जो भी एग्ज़ाम्स हैं, सभी ऑनलाइन हो रहे हैं। तो ऑनलाइन ज़्यादातर जो बच्चों का पेपर है, जो एग्ज़ाम है, वो एमसीक्यू फॉर्म में लिया जा रहा है। तो इसीलिए आज हम पढ़ेंगे chapter number 1 food where does it come from के कुछ MCQ क्वेश्चंस। फर्स्ट क्वेश्चन है, plants give us more varieties of food than animals. तो प्लांट से हमें ज़्यादा वैरायटी के फूड मिलते हैं as compare to that of animals. तो क्या ये स्टेटमेंट सही है या ये फॉल्स है? तो ये जो स्टेटमेंट है ये बिल्कुल सही है। तो प्लांट से हमें बहुत सारी वैरायटीज़ मिलती हैं, अनगिनत वैरायटीज़ मिलती हैं खाने की। और एनिमल्स से अगर हम बात करें तो उतनी ज़्यादा वैरायटीज़ हमें नहीं मिल पाती। ज़्यादा से ज़्यादा क्या मिलता है, जो सी फूड है वो मिल जाता है हमें, एग्स मिल जाते हैं, मीट मिल जाता है, ठीक है। जबकि प्लांट्स हमें हर तरह की वैरायटी दे सकते हैं, है ना। हर तरह की जो रूट्स हैं, बहुत सारे वैरायटी हैं रूट्स में भी, फ्लावर्स में भी बहुत सारी वैरायटी का खाना हमें मिलता है, फ्रूट हो गए, स्टेम्स हो गई। तो इसीलिए ये जो स्टेटमेंट है ये बिल्कुल सही है। प्लांट से हमें ज़्यादा वैरायटी का खाना मिलता है as compare to that of animals. Next है, which of the following is not a milk product. तो इनमें से मिल्क प्रोडक्ट कौन सा नहीं है? A butter, B honey, C cheese और डी कर्ड। अब बटर, चीज़ और कर्ड हमें पता है ये हमें दूध से मिलता है, तो ये मिल्क प्रोडक्ट तो है। हमें पता है बी क्या है, बी है हनी, और हनी हमें हनी बीज से मिलता है, है ना, मधुमक्खी से मिलता है, तो इसीलिए ये एक मिल्क प्रोडक्ट नहीं है, इसीलिए आंसर है बी हनी। नेक्स्ट है, bees collect dash from flowers. तो बीज फ्लावर्स से क्या कलेक्ट करती हैं? पोलन ग्रेन, पेटल्स, हनी या नेक्टर। तो बीज पोलन ग्रेन कलेक्ट नहीं करती, पेटल्स भी कलेक्ट नहीं करती। पेटल क्या होता है, पंखुड़ियाँ होती हैं फ्लावर की, वो थोड़ी ना कलेक्ट करेंगी बीज। हनी, तो हनी भी वो कलेक्ट नहीं करती, वो तो बनाती हैं हनी, है ना। क्या कलेक्ट करती हैं वो? वो करती हैं नेक्टर। नेक्टर क्या होता है, पेटल्स में जो फ्लावर्स की जो पेटल है उसमें एक जूस होता है जिन्हें बोला जाता है, जिसे बोला जाता है नेक्टर, और वही वो कलेक्ट करती हैं और उसी नेक्टर से जो बीज हैं वो हनी बनाती हैं। तो इसीलिए option number D is the correct answer. Next है, which of the following is not a dairy animal. तो हमें बताना है इनमें से कौन सा डेयरी एनिमल नहीं है। ऑप्शन है हमारे पास A goat, B cow, C chicken और डी बफेलो। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए डेयरी एनिमल क्या होते हैं। डेयरी एनिमल्स वो एनिमल होते हैं जो हमें दूध देते हैं, जिनसे हमें मिल्क मिलता है, है ना। तो गोट से हमें मिलता है मिल्क, है ना, गोट मिल्क आपने सुना होगा। काउ भी देती है हमें मिल्क, बफेलो भी देती है, है ना, भैंस का दूध भी आपने सुना होगा, भैंस भी देती है दूध, है ना। कौन नहीं देता मिल्क हमें? चिकन नहीं देते, है ना, तो इसलिए सी चिकन ये बिल्कुल सही आंसर है, ये डेयरी एनिमल नहीं है। नेक्स्ट है नेक्टर इज कन्वर्टेड इनटू। तो अब नेक्टर किस चीज़ में कन्वर्ट होता है? शुगर में, हनी में, कर्ड में या बटर में? तो नेक्टर से हनी बनता है, शहद बनता है। हनी बीज जो हैं, जो मधुमक्खियां हैं, वो नेक्टर से हनी बनाती हैं, इसीलिए option number B honey is the correct answer. Next is which of the following is not a spice. हमें बताना है इनमें से कौन सा है जो स्पाइस मतलब मसाला नहीं है। टर्मरिक, कार्डमम, कॉफ़ी या फिर चिली। तो टर्मरिक को हम हिंदी में कहते हैं हल्दी, हल्दी एक स्पाइस है। कार्डमम, कार्डमम का मतलब होता है इलायची, तो कार्डमम भी एक स्पाइस है। कॉफ़ी, अब कॉफ़ी क्या है? कॉफ़ी एक मसाला नहीं है, बल्कि क्या है ये? ये एक ड्रिंक है, ये एक बेवरेज है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही आंसर है। और हमें पता है चिली क्या है, चिली तो एक स्पाइस होता ही है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। Next is fruit juices are used as. तो फ्रूट जूस किस तरह से हम यूज करते हैं? As spice, as beverage, as sprouts या नन ऑफ दीज। तो फ्रूट जूस हमें पता है वो ड्रिंक की तरह यूज होते हैं ना, हम पीते हैं वो, तो ऑप्शन नंबर बी बेवरेजेस यहाँ पे सही आंसर है। नेक्स्ट है some plants can be poisonous and harmful. तो कुछ पौधे पॉइजनस और हार्मफुल हो सकते हैं, तो ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है? तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल ट्रू है, कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो हार्मफुल होते हैं और जो पॉइजनस होते हैं। तो इसी बेस पे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following plant is not poisonous. अब हमें यहाँ बताना है कि इनमें से कौन सा ऐसा पौधा है जो पॉइजनस नहीं है। तो bitter radish, bitter almonds, pea या फिर ग्रीन पोटैटोज। तो इनमें से हमें बताना है कि कौन सा प्लांट पॉइजनस नहीं है, जहरीला कौन सा नहीं होता। तो पी, पी मतलब होता है मटर, है ना, तो मटर क्या है? मटर पॉइजनस नहीं होती, बाकी जो है वो पॉइजनस प्लांट्स के एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट है tea is obtained from seeds. तो टी क्या हमें सीड से मिलती है? अब हमें बताना है ये ट्रू है या फॉल्स है। तो ये जो स्टेटमेंट है ये फॉल्स है। अब ये भी आ सकता है पेपर में कि टी हमें कहाँ से मिलती है? टी हमें मिलती है लीव्स से। टी की लीव्स जो होती हैं, जो पत्तियाँ होती हैं, वहाँ से हमें चाय मिलती है। ठीक है, तो ये वाली जो स्टेटमेंट है ये फॉल्स है। So thank you for watching. आज की क्लास के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, इसे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें and hit the bell icon, जिससे हम जब भी एक नई वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। Thank you.
आप अपने डाउट्स, सजेशंस और आपको जिस भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए हमें कमेंट करके बताएं।